बारिश के मौसम का एक बहुत गुणकारी फल होता है नाशपाती, जिसे अंग्रेज़ी में pear के नाम से जाना जाता है। नाशपाती को हम सब एक बरसाती फल के रूप में ही जानते हैं, लेकिन सेब से कम पसंद किए जाने वाले इस फल में इतने औषधीय गुण होते हैं कि लगभग यह सभी रोगों का नाश करने की क्षमता रखता है। जैसे इसमें फाइबर इतनी अच्छी मात्रा में होता है कि यह आपकी डाइजेस्टिव हेल्थ के लिए बहुत अच्छा फल है। हीमोग्लोबिन के स्तर को बढ़ाने के लिए भी नाशपाती बहुत अच्छी होती है, क्योंकि इसमें आयरन कंटेंट बहुत अच्छे लेवल पर होता है। इसके अलावा इसमें antioxidants और विटामिन सी की भी भरपूर मात्रा पाई जाती है, जिससे हमारे इम्यून सिस्टम को यह बहुत मजबूती देने का काम करती है। नाशपाती में एक नेचुरल केमिकल बोरॉन पाया जाता है, जो हमारे शरीर के कैल्शियम लेवल को बढ़ाने में बहुत मदद करता है। इसके अलावा जिन लोगों के लंग्स कमज़ोर होते हैं, उनके लिए भी नाशपाती का सेवन करना अच्छा होता है। जिन लोगों को डाइजेशन की प्रॉब्लम रहती है, हाइपर एसिडिटी होती है या आंतों में सूजन होती है, उनके लिए नाशपाती के जूस का सेवन बेहद फ़ायदेमंद होता है। नाशपाती के जूस के सेवन से एक और लाभ यह होता है कि यह किडनी स्टोन्स को धीरे-धीरे डिसॉल्व करने में मदद करता है। इसके अलावा जिन लोगों में स्किन की प्रॉब्लम ज़्यादा होती हैं, उन लोगों के लिए भी नाशपाती का जूस पीना और नाशपाती के पत्तों का पेस्ट बनाकर प्रभावित अंगों पर लगाना बहुत फ़ायदेमंद होता है। जो लोग वज़न तो कम करना चाहते हैं, लेकिन अपनी हेल्थ से किसी अन्य तरह का कंप्रोमाइज़ नहीं करना चाहते, उनके लिए प्रतिदिन दो से तीन नाशपाती का सेवन बहुत लाभदायक होता है। यह आपके वज़न को बेहतर तरीके से घटाता है बिना किसी तरह का हेल्थ कंप्रोमाइज़ किए। नाशपाती कैंसर के रोगियों के लिए भी अमृत फल के समान होता है। इसमें पाया जाने वाला एर्सोलिक एसिड जो होता है, वह यूरिनरी ट्रैक्ट के कैंसर को, ब्रेस्ट कैंसर को, इसके अलावा डाइजेस्टिव ट्रैक्ट के कैंसर को बहुत अच्छी तरह से हील करता है और कैंसर के रोगियों में इसके लाभ बहुत जल्दी दिखाई देने लगते हैं। अगर आपको हाई बीपी की समस्या है या diabetes की समस्या है या हार्ट संबंधी कोई अन्य प्रॉब्लम है आपको, तो आपको अपनी प्रतिदिन की fruit diet में नाशपाती को ज़रूर शामिल करना चाहिए। प्रेग्नेंट लेडीज़ जो होती हैं, उनके लिए अपने शरीर में गर्भावस्था के दौरान आयरन के लेवल को मेंटेन रखने के लिए कई तरह की गोलियां प्रिस्क्राइब की जाती हैं, लेकिन अगर आप नाशपाती का सेवन करते हैं तो इसमें जो फोलेट नाम का कंपाउंड होता है, उससे आपके शरीर का आयरन का लेवल नेचुरल तरीके से बहुत अच्छी तरीके से बैलेंस हो जाता है।
ayurveda के विशेषज्ञ मानते हैं कि नाशपाती में पाया जाने वाला ल्यूटेन कंपाउंड जो होता है वो हमारे आँखों की रोशनी बढ़ाने के लिए बहुत अच्छा काम करता है। आइए अब यह भी जानना चाहिए हमें कि बरसात के दिनों में ही नाशपाती क्यों आती है। उसका सबसे बड़ा कारण यह है कि मदर नेचर यानी प्रकृति को यह मालूम होता है कि बरसात के दिनों में इन्फेक्शंस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इसमें कीड़े मकोड़े से काटने के इन्फेक्शन भी होते हैं, इसके अलावा डेंगू होता है, चिकनगुनिया होता है, जॉन्डिस होता है। तो इन सब रोगों की चिकित्सा के लिए नाशपाती बहुत लाभकारी होती है। जब आप नाशपाती लेने बाज़ार जाएं तो यह ध्यान रखिएगा कि हमें बाबू गोशा या गोल आकार की नाशपाती नहीं खरीदना है। हमें पेयर शेप की, थोड़े रूखे सख्त छिलके वाली नाशपाती खरीदना है जिसके ऊपर थोड़े दाने बने होते हैं। इसी नाशपाती के गुण बहुत अच्छे होते हैं। आइए अब यह जान लेते हैं कि इस प्रकार की नाशपाती में क्या-क्या पाया जाता है। तो इसमें 2 milligram calcium, 0.1 milligram folate, 0.1 gram protein और कार्ब 2.7 ग्राम होता है। पानी की भरपूर मात्रा 84% भी नाशपाती में पाई जाती है। अगर हम विश्व भर में नाशपाती के उत्पादन की बात करें तो चीन इसका सबसे बड़ा उत्पादक देश है। दूसरे नंबर पर अर्जेंटीना का नाम आता है और भारत का नंबर नाशपाती के उत्पादन में सातवां है। विशेषज्ञों का मानना है कि नाशपाती के सेवन से सभी रोगों में इतना अधिक लाभ होता है कि इसे किसी एक रोग से जोड़कर देखना ठीक नहीं है। नाशपाती का तो अर्थ ही होता है सभी रोगों का नाश। तो चलिए नाशपाती खाना शुरू कीजिए और अपने परिवार को भी खिलाइए। लेकिन रुकिए, नाशपाती खाने जाने से पहले इस वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए। Thanks for watching.